नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। आज एक सबसे बड़ी खबर बाजार में आते हुए दिखी थी कि जो एक्सटेंडेड आवर्स में बाजार खोलने की बात चल रही थी, उस पे SEBI का फाइनल डिसीजन आ गया है कि ये नहीं होने वाला है। अब ये सारी की सारी सिचुएशन क्या है, इससे कौन सी कंपनीज को नुकसान होगा या फिर ये सब क्यों हुआ है, पूरा केस क्या है, शॉर्ट और सिंपल लैंग्वेज में आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं। पहले मैं आपको बता दूं, बाजार में खबरें आई कि मार्केट में ना गैप अप और गैप डाउन होता है। आपको भी पता है, मुझे भी पता है, हम साढ़े तीन बजे बंद हो जाते हैं। भारतीय टाइमिंग के हिसाब से शाम को सात, साढ़े सात और आठ अलग अलग महीनों के हिसाब से अमेरिका का बाजार ओपन होता है। फॉर एग्जाम्पल, अभी जब गर्मियां चल रही हैं तो सात बजे बाजार ओपन हो जाता है, जब सर्दियां आ जाती है तो अमेरिका भारतीय टाइमिंग में आठ बजे ओपन हो जाता है। तो जो भारतीय बाजार में शाम को अमेरिका का बाजार रात में ओपन होता है, फिर वो बंद होता है डेढ़ दो बजे रात में, और उसी के चलते हम लोग ऊपर गैप अप या गैप डाउन होते हैं नेक्स्ट डे। ज्यादातर ऐसा होता है अगर बड़ा मूव आ जाए तो। अब इस गैप अप और गैप डाउन को खत्म करने के लिए एक प्रस्ताव रखा गया, और वो प्रस्ताव था कि बाजार में एक सेकंड ट्रेडिंग सेशन होना चाहिए रात में। पहले सुझाव दिया गया छह से नौ बजे तक एक ट्रेडिंग सेशन बनेगा, वो अमेरिका के शुरुआती सत्र को एडजस्ट कर देगा, क्योंकि जितने ज्यादातर कॉर्पोरेट एक्शंस होते हैं ना अमेरिका में, वो शाम को सात बजे भारतीय टाइमिंग के हिसाब से या साढ़े छह बजे आ जाते हैं। लाइक जॉब्स डेटा हो गया या इन्फ्लेशन डेटा हो गया, जो भी होता है जिसपे भी गैप अप या गैप डाउन अमेरिका को करना होता है, वो हम लोग अपने भारतीय बाजार में इवनिंग में एडजस्ट कर देंगे। फिर सुबह क्या होगा, गैप डाउन और गैप अप होने के चांसेस कम हो जाएंगे, यानी कि बाजार आपके लिए नॉर्मल ट्रेड करेगा। और उसके बाद एक और प्रस्ताव था कि शाम को छह बजे से नौ बजे के बाद रात में नौ से ग्यारह भी ट्रेड एक होना चाहिए, जिसके बाद खलबली मच गई पूरे बाजार में। और देखो, इतना आसान तो है नहीं ये सब करना, क्योंकि ये सब करने के लिए क्या है, जो हम लोगों को सर्विस दे रहे हैं उन्हें डबल शिफ्ट काम करना पड़ेगा ऑलमोस्ट, ठीक है। डबल शिफ्ट कम नहीं होता भाई। सुबह नौ बजे से लेकर शाम को साढ़े तीन बजे तक पहले काम करते हैं वो, फिर आप कह रहे हो छह बजे से रात के नौ बजे तक। हमारा आपका क्या है, ट्रेड दिखा मार दिया कट, लेकिन हमें जो वो ट्रेड मारना है, वो जो सर्विस दे रहे हैं उनका क्या, उनमें कौन कौन आता है। सबसे पहले तो आपका जिससे प्लेटफॉर्म को आप यूज कर रहे हो यानी कि ब्रोकर, वो ब्रोकर आपके लिए डबल मेहनत करेगा, पैसा भी कमाएगा नो डाउट। दूसरे नंबर पे फिर ब्रोकर का सौदा जाता है एक्सचेंज पे, एक्सचेंज को बैठना पड़ेगा। और तीसरे नंबर पे फिर सारे के सारे SEBI वगैरह और ये जो ऐप है आपकी, वो ऐप कितना टेक्नोलॉजी के मामले में अपग्रेड कर सकती है। देखो कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा हो जाएंगे फिर ज़्यादा काम करना पड़ेगा, तो वो सारी चीज़ें भी आपकी जो ब्रोकर है आपका जो, वो कितना टेक्नोलॉजी में अपने आप को एक्टिव रखता है और कितना अपग्रेड कर सकता है, ये सारी चीज़ें थी। तो पहले तो ANMI यानी कि association of national stock exchanges, यानी कि जो NSE है सिंपल लैंग्वेज में, NSE के मेंबर्स ने क्लियरली मना कर दिया कि ये एक्सटेंडेड आवर्स में काम नहीं हो सकता।
फिर कुछ समय बाद ANMI ने कहा, यानी कि association of national stock exchange, यानी कि NSE, सिंपल भाषा में NSE के मेंबर्स आप कह सकते हो, उन्होंने कहा कि हम एक्सटेंडेड आवर 6 से 9 बजे में काम करेंगे, लेकिन केवल इंडेक्स में। यह फैसला हुआ, इंडेक्स में Trading होगी, क्योंकि स्टॉक्स को फिर मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, लेकिन इंडेक्स में Trading कर सकते हैं। ये प्रस्ताव को एग्री करा गया। SEBI को ANMI ने बोला कि हाँ ऐसा करते हैं, SEBI ने कहा ठीक है, फिर अगले चरण में चलते हैं, मीटिंग बैठाओ, सारे ब्रोकर्स से बात करो और फिर डिसाइड करते हैं कि ये कब से लागू करना है, कैसे करना है, कैसे नहीं करना है। फिर फाइनली आज मॉर्निंग में एक खबर आती है जहां पे ANMI यानी association of national stock exchanges कहता है कि मेजोरिटी ब्रोकर्स एक्सटेंडेड आवर्स के लिए रेडी नहीं है, यानी कि ब्रोकर्स तैयार नहीं है ये काम करने के लिए, और विदाउट ब्रोकर तो काम हो ही नहीं सकता, क्योंकि ब्रोकर ही तो एक्सचेंज को सौदा देगा। अब जब फर्स्ट लेवल का बंदा ही, देखो ट्रेडर का क्या है, वो तो बैठा रहेगा, उसके लिए तो 24 घंटे बाजार खोलो, उसे Trading करने में आता है मजा, उसे पैसा बनाने से मतलब नहीं है, क्योंकि Trading में हर वक्त हर बंदा हर व्यक्ति क्लियर देख पा रहा है डेटा की लॉस होता है, लेकिन फिर भी बंदा Trading कर रहा है, और ज्यादातर लोग Trading ही करते हैं मार्केट में। इन्वेस्ट करना सबसे आसान है, लेकिन वही सबसे मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कोई कर ही नहीं पाता, सब में पेशेंस नहीं है भाई इतना। तो ये क्लियर कट चीजें आई कि ब्रोकर्स ने मना कर दिया, एक्सटेंडेड आवर्स पे कट है। अब किसको फायदा किसको नुकसान? पहली बात, अगर एक्सटेंडेड आवर्स शुरू होते तो केवल और केवल एक ही इंसान को फायदा होता, वो था ब्रोकर, और फिर होता एक्सचेंज को फायदा, और एक ही व्यक्ति को नुकसान, एक ही व्यक्ति को नुकसान होता और वो होता ट्रेडर, क्योंकि उसके लिए 3 घंटे और थे, फिर वो बाजार में और काम करता और लॉस खाता। ये तो सबको पता है कि जितना ज्यादा Trading करोगे लॉस होगा। आप 3:30 बजे तक स्ट्रेस में पहले ही थे, लॉस लेके गए आप, फिर पूरे 3 घंटे इतनी मेहनत करते रिसर्च कर कर आके कि ये कर दूंगा वो कर दूंगा, और फिर अगले 3 घंटे और लॉस खाते आप, ठीक है। तो ये होता है Trading अगर बढ़ जाती तो नुकसान रिटेल को, और फायदा भैया ब्रोकर की जेब बढ़ती है, आप जितना ज्यादा ट्रेड करते हैं उनका तो ब्रोकरेज बन रहा है। फायदा एक्सचेंज को भी होता है, क्योंकि आप ट्रेड डाल रहे हो, एक्सचेंज से भी तो पैसा, एक्सचेंज को भी तो आपकी फीस जाती है आपकी जेब से, तो फायदा तो उन्हें होने वाला था। अब नहीं हुआ तो क्या, जो होने वाला था वो नहीं हुआ, वो भी इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वही नहीं चाहते हैं। मेरा एक काम है, आपका, आप अपने ऊपर लीजिए, मैं, आपका एक काम है, आपसे बोला जाए क्या आप उस काम को और, जैसे सिंपल लैंग्वेज में ओटी होता है, ओवर टाइम होता है, अगर ओवर टाइम करोगे तो आप ही को पैसा बनेगा, लेकिन आपका खुद का ही मन नहीं है ओवर टाइम का, तो क्या टेंशन है। तो मेरे को लगता है किसी का फायदा नहीं है, किसी का नुकसान नहीं है। अगर होता तो ब्रोकर और एक्सचेंज NSE BSE का होता, और नहीं हुआ तो इनका ही नहीं हुआ, और क्योंकि यही नहीं चाहते हैं, सिंपल ये था मामला। तो मेरे हिसाब से इसको बिल्कुल एक इवेंट खबर की तरफ से ही देखें, कोई मार्केट पे इंपैक्ट नहीं आएगा। होप आपको सारी डिटेल्स मैं दे पाया हूँ और आपके समझ में भी आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.